हेलो एवरीबॉडी, आज की इस वीडियो में मैं डिस्कस करने जा रहा हूँ कुछ Atomic Physics से प्रॉब्लम्स, और जो भी प्रॉब्लम्स इसमें मैंने डिस्कस की हैं इस वीडियो में जो डिस्कस करने जा रहा हूँ वो सभी प्रॉब्लम्स Atomic Physics से हैं और सब मैचिंग प्रॉब्लम्स हैं। और बताने का मेरा प्रयास है कि आगे के जो क्वेश्चंस हैं मैचिंग पे किस तरीक़ा के आ रहे हैं और आगे फ्यूचर में कैसे आ सकते हैं। तो पहला जो क्वेश्चन इसमें मैंने डिस्कस किया है वो यहाँ पे सीरीज हैं, वेवलेंथ हैं, तो काफ़ी क्वेश्चंस आते हैं Lyman, Balmer, Paschen, Brackett, Pfund series का। तो सदा याद रखें कि लाइमन की जो पहली लाइन है वो हमारी 1215 एंगस्ट्रॉम से शुरू होती है और सीरीज लिमिट जो है वो 911 एंगस्ट्रॉम, 912 एंगस्ट्रॉम के आसपास रहती है। तो दो क्वेश्चंस मैचिंग में ये ही हैं कि फर्स्ट लाइन लाइमन सीरीज की कहाँ होगी, तो ये हमारी 1215 एंगस्ट्रॉम होगी, और सीरीज लिमिट जो होगी लाइमन सीरीज की वो हमारी 911 एंगस्ट्रॉम होगी। तो मैच कर दें, ए का सेकंड से और बी का फर्स्ट से मैच करें। बामर सीरीज जो हमारा, अ, ये पूरा लाइमन सीरीज है वो अल्ट्रावायलेट रीजन में लाई करती है, और जो हमारी बामर सीरीज है वो विजिबल रीजन में लाई करती है। अ, इसके अंदर जो एच अल्फा लाइन है जो बामर सीरीज में मिलती है वो हमारी मिलती है 6563 एंगस्ट्रॉम से, और अगली जो एच बीटा लाइन है वो 4861 एंगस्ट्रॉम पर मिलती है, और जो इसकी सीरीज लिमिट होती है वो 3646 एंगस्ट्रॉम होती है। तो ये याद रखें कि पूरी की पूरी जो हमारी बामर सीरीज है वो हमारी विजिबल रीजन में लाई करती है, क्योंकि 6563 एंगस्ट्रॉम भी विजिबल रीजन में लाई करता है और हमारा 3646 भी। तो ये हमारा पूरा का पूरा एच अल्फा लाइन की जो मैचिंग है वो 6563 से कर दें, और एच बीटा की जो लाइन है वो 4861 एंगस्ट्रॉम से कर दें। इसी में दो लाइन्स जो है आगे तक की भी निकाल लें, एच डेल्टा वाली जो लाइन है वो भी देखें, एच गामा वाली निकालें, और आगे मुझे बताएँ कि एच एल, एच गामा और एच डेल्टा जो है उसकी वेवलेंथ क्या होगी। तो ये जो हमारी Lyman, Balmer, Paschen, Brackett, Pfund हैं, इनमें चार पांच बातें और सीरीज पर और आगे भी पूछी जा सकती हैं। ये याद रखें कि जो इलेक्ट्रॉन हैं हाइड्रोजन के लिए ये स्पेक्ट्रम में आती हैं सीरीजें, और जो हमारी पिकरिंग और फॉलर सीरीजें वो हीलियम स्पेक्ट्रम में आती हैं। तो ये भी याद रखें कि पिकरिंग और फॉलर सीरीज जो है वो भी पूछी जा सकती हैं, तो वो हमारा जो है हीलियम स्पेक्ट्रा का पार्ट होंगी, ये भी याद रखें। वहाँ पर जेड की वैल्यू 2 रहती है हीलियम स्पेक्ट्रा में। और ये भी याद रखें कि जो हमारे, अ, जो तीन, पाँचों सीरीज हैं इनमें से जो हमारी लाइमन है वो यूवी रीजन की है, अल्ट्रावायलेट रीजन की है, बामर हमारी विजिबल रीजन की है, और पाशन जो है वो हमारी, अ, इंफ्रारेड की है, और जो हमारी ब्रैकेट और फुंड सीरीज हैं वो हमारी, अ, फार इंफ्रारेड की हैं। तो ये भी याद रखें, ये भी एक इम्पोर्टेंट कंसेप्ट है जो पूछा जा सकता है। तो मैं कोशिश कर रहा हूँ कि आगे जो मैचिंग है वो इसी तरीक़ा से यहाँ पे सीरीज बना लेंगे, इधर वेवलेंथ होंगी। तो इस तरीक़ा के क्वेश्चंस पहले भी आ चुके हैं और आगे भी फ्यूचर में इस तरीक़ा के क्वेश्चंस के पूछे जाने की संभावना पूरी पूरी है। तो इस वाले क्वेश्चन को मैं रब करे देता हूँ। पहला क्वेश्चन मैंने डिस्कस किया है। अगला जो क्वेश्चन है वो प्रिंसिपल शार्प डिफ्यूज और फंडामेंटल सीरीज से है और ये भी क्वेश्चंस जो है लगातार पूछा जाने वाले क्वेश्चनों में है। एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही मैंने इसमें लिए हैं, जहाँ से क्वेश्चंस की मुझे उम्मीद है कि आ सकते हैं और उस पैटर्न के क्वेश्चंस पहले भी आ चुके हैं। तो क्वेश्चन नंबर टू सीरीज में हम देख रहे हैं, क्वेश्चन नंबर टू में हम सब जानते हैं कि जो एल्केली स्पेक्ट्रा होता है उसमें आउटर मोस्ट वैलेंस इलेक्ट्रॉन में जो इलेक्ट्रॉनों की तादाद है वो सिंगल होती है। तो ये हमारी जो सीरीज बनती है प्रिंसिपल शार्प डिफ्यूज फंडामेंटल, वो हमारी एल्केली स्पेक्ट्रा में मिलती हैं जिनमें वैलेंस इलेक्ट्रॉन की तादाद वन होती है। तो सीरीज का क्या होता है कि जैसा हम in case of the sodium atom लें और उसके ऊपर बीम का बम्बार्डमेंट कर दें जिसमें डिफरेंट जो फ्रीक्वेंसी वेवलेंथ की हैं, तो हम देखेंगे कि इलेक्ट्रॉन जो आउटर मोस्ट थ्री एस का जो इलेक्ट्रॉन है वो ऊपर चला जाएगा, three P three D orbit में, four S four P four D four F में इलेक्ट्रॉन चले जाएंगे और जब वो ऊपर से वापस आएंगे तो हमारा स्पेक्ट्रम मिलेगा इमिशन स्पेक्ट्रम। उस इमिशन स्पेक्ट्रम की चार सीरीज हैं, principal series, sharp series, diffuse series और फंडामेंटल सीरीज। ये पी क्यू आर एस से हैं। इधर इनका एल एल के लिए ट्रांजिशन दिखा रखा है कहाँ से कहाँ होगी। तो प्रिंसिपल सीरीज में सदा याद रखें कि प्रिंसिपल सीरीज जब हमारी फॉर्म होगी, ये प्रिंसिपल सीरीज में एन पी की वैल्यू थ्री एस का मतलब ये है कि इलेक्ट्रॉन जो आएगा वो थ्री पी से थ्री एस को आएगा या हमारा फोर पी से फोर एस को आएगा, फोर पी का थ्री एस से आएगा या फाइव पी का थ्री एस को आएगा। क्योंकि हम सब ये भी जानते हैं कि लेपोर्टी रूल का पालन करना होता है और लेपोर्टी रूल ये कहता है कि डेल एल की जो वैल्यू है, जो ऑर्बिटल क्वांटम नंबर है, उसमें बदलाव प्लस माइनस वन का होना चाहिए। तो यहाँ से हम देख रहे हैं पी से और एस में जा रहा है, तो यहाँ पे एल की वैल्यू जो है वन होगी, इधर जीरो होगी, तो जीरो में से जब वन घटाएंगे तो माइनस वन का बदलाव आएगा। तो प्रिंसिपल सीरीज सबसे ज़्यादा मोस्ट इंसिस्टेंट मतलब मोस्ट परसिस्टेंट लाइन होती है, सबसे ज़्यादा इंटेंसिटी की लाइन होती है। तो प्रिंसिपल सीरीज के लिए एन पी की थ्री एस को ट्रांजिशन होगा। शार्प सीरीज में जो हमारा आएगा वो एन एस का थ्री पी के लिए आएगा, तो इसका आंसर जो है क्यू का सी हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे इलेक्ट्रॉन जो आएगा फोर एस से थ्री पी में, फाइव एस से थ्री पी में, सिक्स एस से थ्री पी में। थ्री पी जो है वो हमारा दो सीरीज की जो सीरीज लिमिट है वो हमारी शार्प और डिफ्यूज सीरीज की लिमिट रहती है। तो शार्प का जो मैच करा दें वो एन एस का थ्री पी से करा दें और डिफ्यूज का जो है एन डी से थ्री पी करा दें और फंडामेंटल का एन एफ को थ्री डी से मैच करा दें। तो इस तरीक़ा से इसको मैच कराना था। तो इसमें ये भी ध्यान रखें कि याद करने का भी मैं इसका तरीका बता देता हूँ। पहले सबसे पहले क्या करें, प्रिंसिपल शार्प डिफ्यूज फंडामेंटल ऐसे लिख दें, प्रिंसिपल शार्प डिफ्यूज और fundamental, P for principal, S for sharp, D for diffuse, F for fundamental. तो प्रिंसिपल के लिए जैसा सपोज सपोज कि हमें करना है तो पी ले लें, प्रिंसिपल के लिए पी ले लें, एस के लिए शार्प के लिए एस ले लें हैं और डी के लिए स्मॉल डी ले लें और एफ के लिए स्मॉल एफ ले लें। तो ये हम यहाँ पे देख रहे हैं, ये ही बन रहा है हमारा। यहाँ पे एन लगा दें सभी में जो है वो एन ले लें, this one, this one, this one और this one. और याद करने के लिए इसमें ये करें कि एन की वैल्यू को यहाँ पे ग्रेटर देन टू कर दें, या एन ग्रेटर देन थ्री कर दें, और यहाँ पे जो हमारा एन की वैल्यू को ग्रेटर देन टू कर दें और यहाँ एन की वैल्यू को ग्रेटर देन थ्री कर दें। तो इस तरीक़ा से इसे याद कर सकते हैं, ये प्रिंसिपल के लिए है। और जो ट्रांजिशंस होंगे हमारे वो हम ध्यान रखें कि जो यहाँ पे ये एंड हैं, जो प्रिंसिपल में चलेगा वो एन पी का जो चलेगा वो ट्रांजिशन थ्री एस को होगा, शार्प में जो चलेगा वो एन एस का थ्री पी को होगा, और एन डी का जो ट्रांजिशन है वो थ्री पी को होगा, और एन एफ का जो ट्रांजिशन है वो थ्री डी को होगा। इस तरीक़ा से इसे याद कर लें और अच्छे से इसको तैयार रखें, क्योंकि ये क्वेश्चंस जो है मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट की कैटेगरी में मैं रख रहा हूँ, क्योंकि ये क्वेश्चंस आएगा, निश्चित तौर से आएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। याद रखें, ये भी याद रखें कि ये भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि कौन-कौन सी सीरीज ऐसी हैं जिनकी सीरीज लिमिट सेम होती है एल्कली स्पेक्ट्रा में। तो शार्प और डिफ्यूज जो सीरीज हैं उनकी जो एंड सीरीज है वो थ्री पी पे ख़त्म होती है, तो इनकी थ्री पी पे जो है वो दोनों का जो कन्वर्जेंस होता है, शार्प का भी और डिफ्यूज का भी, ये याद रखें। साथ साथ ये याद रखें कि कोई भी जो स्पेक्ट्रा फॉर्म होता है तो लेपोर्टी रूल का पालन होता है, जो डेल एल है ऑर्बिटल क्वांटम नंबर, उसका बदलाव प्लस माइनस वन होता है। तो इस तरीक़ा से इस क्वेश्चन को कर किया जा सकता है। ये थोड़ा सा मैंने याद का भी पैटर्न बताया है और इसे इंपॉर्टेंट कैटेगरी में रखा है। तो अच्छा क्वेश्चन था, लगातार इस तरीक़ा के क्वेश्चंस मैं देखता हूँ, पूछा ही जाता है। खासतौर से प्रिंसिपल शार्प डिफ्यूज फंडामेंटल का जो क्वेश्चंस है उसमें ट्रांजिशंस और मैचिंग का क्वेश्चंस की उम्मीद मुझे है, इसलिए मैंने इसे मोस्ट इंपॉर्टेंट कैटेगरी में रखा है, क्योंकि जो भी मैंने यहाँ क्वेश्चंस चूज किए हैं वो सभी ऐसे क्वेश्चंस चूज किए हैं जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, जिन पे क्वेश्चंस या तो पूछे जा चुके हैं या पूछे जाने की संभावना है। ऐसे ही क्वेश्चंस जो मैंने इस वीडियो में डिस्कस किए हैं। क्वेश्चन नंबर तीन में तीन तरीके चार स्पेक्ट्रा इसमें लिए गए हैं, electronic, vibrational, rotational, pure rotational spectra और रमन स्पेक्ट्रा, और इसकी मैचिंग करनी है हमें। इधर रीजन देगा कि कौन से रीजन में लाई करते हैं। तो याद रखें कि इलेक्ट्रॉनिक स्पेक्ट्रा के तीन पॉइंट्स हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं जो हमें सदा याद रखने हैं। इलेक्ट्रॉनिक स्पेक्ट्रा जो हमारा दोनों में मिलता है, ये हमारा एब्जॉर्प्शन में और इमिशन दोनों में मिलता है। इसका जो गैप है इलेक्ट्रॉनिक स्पेक्ट्रा के ट्रांजिशन का गैप काफ़ी वाइड होता है, ये टेन इलेक्ट्रॉन वोल्ट के आसपास का गैप होता है, और ये जो टेन इलेक्ट्रॉन वोल्ट का गैप है ये हमारा यूवी रीजन्स में या विजिबल रीजन में ये लाई करता है। तो इलेक्ट्रॉनिक स्पेक्ट्रा का आंसर विजिबल और यूवी, और रमन स्पेक्ट्रा का भी आंसर जो है विजिबल और यूवी होगा, क्योंकि ये भी हमारा अल्ट्रावायलेट और विजिबल में होता है। तो ये भी याद रखना कि ये क्वेश्चन जैसे पूछा जा सकता है। तो रमन स्पेक्ट्रा जो है वो भी हमारा रमन स्पेक्ट्रा भी यूवी का और विजिबल का है फिनोमिना, इसी रीजन में वेवलेंथ इसकी लाई करती है रमन स्पेक्ट्रा की, जब भी आंसर मार्क करें। उसके साथ साथ ये भी याद रखें कि इलेक्ट्रॉनिक स्पेक्ट्रा जो है वो भी हमारा इसी में जाता है, इलेक्ट्रॉनिक स्पेक्ट्रा का भी यही रीजन होता है। और एक हमारा जो बहुत ही इंपॉर्टेंट इफेक्ट है फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, उसमें भी यही आंसर मार्क करना होता है, क्योंकि वो भी हमारा जो फिनोमेना है फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, वो भी यूवी और विजिबल का है। तो तीन इफेक्ट ऐसे हैं जिनमें आंसर जो है यूवी और विजिबल होता है, रमन स्पेक्ट्रा, सदा जो रमन इफेक्ट होता है वो अल्ट्रावायलेट और विजिबल रेडिएशन के लिए होता है। इलेक्ट्रॉनिक स्पेक्ट्रा और जो है वो भी इसी रीजन में होता है और फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, तो तीनों याद रखें। वाइब्रेशन रोटेशनल जो स्पेक्ट्रा है वो वाइब्रेशन रोटेशनल, तो इसके दो के आंसर तो हम देख रहे हैं विजिबल और यूवी, और इसका भी विजिबल यूवी हो जाएगा, दोनों का मैच। और वाइब्रेशनल रोटेशनल जो है वो हमारा नियर इंफ्रारेड रीजन में होता है और प्योर रोटेशनल स्पेक्ट्रा हमारा फार माइक्रोवेव में होता है। इसमें दो तीन बातें और भी मैं इंपॉर्टेंट बताई देता हूँ। वाइब्रेशनल रोटेशनल स्पेक्ट्रा में जो हमारे गैप होते हैं वो हमारे टेन की power minus one electron volt का गैप होता है और ये केवल और केवल हमें एब्जॉर्प्शन में मिलता है, इमिशन में नहीं मिलता, क्योंकि गैप जो है वो काफ़ी छोटा है तो इसमें इमिशन नहीं होता, केवल एब्जॉर्प्शन होता है वाइब्रेशनल रोटेशनल स्पेक्ट्रा में। और प्योर रोटेशनल में भी यही होता है कि केवल एब्जॉर्प्शन में मिलता है और इसमें जो गैप है प्योर रोटेशनल के अंदर वो होता है टेन की power minus three electron volt. तो ये इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, वैसे भी गैप भी पूछ सकता है। तो टेन इलेक्ट्रॉन वोल्ट का गैप जो है वो हमारा ई स्पेक्ट्रम में होता है इलेक्ट्रॉनिक में। टेन की power minus one electron volt का जो गैप है वो हमारा रहता है वाइब्रेशनल रोटेशनल में, और जो हमारा टेन की power minus three electron volt का गैप है वो रहता है प्योर रोटेशनल में। तो ये इंपॉर्टेंट कंसेप्ट हैं, ये हमें सदा याद रखने चाहिए, सदा पूछा जाता है। और वहाँ वर्क फंक्शन का कंसेप्ट आता है फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट में, और वर्क फंक्शन क्योंकि दो से छः इलेक्ट्रॉन वोल्ट के ऑर्डर का होता है तो उसकी वेवलेंथ भी हमारी दो रीजन में इसमें ही लाई करती है, यूवी और फोटो इलेक्ट्रिक में। एक जो बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है वो ये है कि इंफ्रारेड स्पेक्ट्रा का जो फॉर्मेशन होता है वो सदा जो होता है परमानेंट डायपोल मोमेंट के कारण होता है, और रमन इफेक्ट जो होता है पोलराइजेबिलिटी ऑफ मॉलिक्यूल के कारण होता है। तो यहाँ से भी मैचिंग में आ सकता है, तो उसकी मैचिंग के लिए ये चीज़ें भी इंपॉर्टेंट हैं। काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चंस है ये भी जो मैं अभी डिस्कस कर रहा था और इसकी जो फिजिक्स थोड़ा सा बता रहा था, तो ये भी एक ऐसा क्वेश्चन है जो लगातार पूछा जाता है या पूछे जाने के चांसेस रहते हैं। मैं उन्हीं क्वेश्चनों को खासतौर से जो आगे कॉम्पिटिटिव दुनिया में पेपर दे रहे हैं उनके लिए एक सीरीज बताया है मैंने, इसमें कोशिश कर रहा हूँ कि एटॉमिक के क्वेश्चंस मैचिंग के कैसे आ सकते हैं। कुछ और मैचिंग की वीडियो मैं अपलोड करूँगा, क्योंकि मैचिंग का जो कंसेप्ट है वो काफ़ी पॉपुलर होता जा रहा है और क्वेश्चंस आ रहे हैं मैचिंग पे काफ़ी। तो आप मैचिंग को बहुत हल्के में ना लें, बहुत अच्छे से तैयार करें और उसके आसपास की जो फिजिक्स है वो भी कर लें तैयार। और मैं कोशिश कर रहा हूँ कि जो क्वेश्चंस हैं उसके आसपास भी क्या पूछा जा सकता है उन्हें भी मैं डिस्कस कर रहा हूँ। क्वेश्चन नंबर फोर जो मैंने लिया है वो फिजिकल पैरामीटर और डिपेंडेंसी ऑन एन है। Quantum number, principal quantum number पर फिजिकल पैरामीटर कैसे डिपेंड करते हैं, तो यहाँ पे मैचिंग करनी है हमें। रेडियस जो होती है वो हम सब जानते हैं, हाइड्रोजन लाइक एटम के लिए रेडियस का फॉर्मूला होता है N square H square epsilon naught upon pi M Z square, और ये जो वैल्यू है वो हमारी आती है N square A naught upon Z. A naught यहाँ बोर रेडियस होती है और एन क्वांटम नंबर है, तो रेडियस ऑफ ऑर्बिट जो है क्वांटम नंबर पर जो डिपेंड करती है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है। साथ साथ हम सब जानते हैं कि एल जो है वो होता है N H upon two pi, और जो एल की डायमेंशन है और एच की डायमेंशन है वो सेम होती है। जो हमारा ये प्लांक कांस्टेंट है और एंगुलर मोमेंटम उसकी डायमेंशन भी सेम होती है। क्वेश्चंस पूछा गया है अभी जल्दी में ही कुछ एग्जामों में, एल और एच की डायमेंशन सेम होती है। तो एल की डिपेंडेंसी एन पर निर्भर करती है और हम ये भी जानते हैं कि म्यू एल अपॉन एल की जो वैल्यू है वो ई अपॉन टू एम होती है। तो म्यू एल <clears throat> जैसे एल डिपेंड करेगा, ई इलेक्ट्रॉनिक चार्ज है, मास ऑफ इलेक्ट्रॉन है, गायरोमैग्नेटिक रेशो से कहते हैं। तो यहाँ से हम देखेंगे कि म्यू एल भी जो है हमारा एल के प्रोपोर्शनल होगा और ये भी एन के प्रोपोर्शनल होगा। तो यहाँ पर डिपेंडेंसी के तौर पर मैं कुछ फिजिकल पैरामीटरों की डिपेंडेंसी बता रहा हूँ। तो आर एन का मैचिंग एन स्क्वायर से करें, ऑर्बिटल मैग्नेटिक मोमेंट को एन के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल करें। उसके अलावा जो करंट होती है हमारी हाइड्रोजन के केस में, वो होती है हाइड्रोजन के केस में 1.06 milli ampere upon N cube. तो आई का जो फॉर्मूला है वो वन अपॉन एन क्यूब पर निर्भर करता है। तो I current जो, आ, क्योंकि जब इलेक्ट्रॉन मूव करेगा हाइड्रोजन में, तो जब इलेक्ट्रॉन इस तरीका से मोशन करेगा तो करंट उसकी अपोजिट दिशा में फ्लो करेगी। तो आई जो होगी उसकी वैल्यू 1.06 milli ampere upon N cube होती है। एन की वैल्यू देगा, आई पूछेगा तो केवल इस फॉर्मूले को यूज करें, इसमें वैल्यू पुट कर दें और सिंपली आंसर मार्क कर दें। काफ़ी बार पूछा गया क्वेश्चन है। तो आई की डिपेंडेंसी जो है वन अपॉन एन क्यूब पर निर्भर करता है। फ्रीक्वेंसी जो है वो हमारी two R C upon N cube होती है, ये भी फ्रीक्वेंसी भी एन क्यूब पर डिपेंड करती है। और टाइम पीरियड जो फ्रीक्वेंसी के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है तो ये एन क्यूब पर डिपेंड करता है। और बी जो होता है, बी की वैल्यू 12.56 टेस्ला और अपॉन एन की पावर 5 होती है। तो मैग्नेटिक फील्ड पूछता है सेंटर पे इलेक्ट्रॉन की मोशन के कारण, तो एन की वन अपॉन एन की पावर फाइव पर डिपेंड करता है। तो बी की जो डिपेंडेंसी है वो वन, वन अपॉन एन की पावर फाइव पर डिपेंड करेगी। तो हम पी का आंसर एन स्क्वायर से मैच करें। तो साथ साथ ये भी याद रखें कि जो वेलोसिटी है वो वन अपॉन एन पर डिपेंड करती है, जो एनर्जी है वो वन अपॉन एन स्क्वायर पर डिपेंड करती है, काइनेटिक एनर्जी जो है वो भी वन अपॉन एन स्क्वायर पर डिपेंड करती है, और पोटेंशियल एनर्जी जो है वो भी हमारी वन अपॉन एन स्क्वायर पर डिपेंड करती है। तो मैचिंग के जब भी एन पर डिपेंडेंसी के क्वेश्चंस आएंगे, मुझे उम्मीद है कि ये जो मैंने यहाँ पे डिस्कस किया है इन्हीं से आपका काम सदा हो जाएगा। तो सदा फिजिकल पैरामीटर और dependency on principal quantum number एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है आगे फ्यूचर में। पहले भी काफ़ी क्वेश्चंस इस पर देखे गए हैं, तो सदा याद रखें कि यहाँ पे इधर आपको फिजिकल पैरामीटर देगा, इधर डिपेंडेंसी देगा और आपस में मैच करा लेगा। तो इस टाइप के क्वेश्चंस की उम्मीदें हैं। तो इस वीडियो में मैंने वही फिजिकल पैरामीटर्स इसमें ऑप्ट किए थे और डिस्कस किए थे जो सबसे ज़्यादा उम्मीद मैं करता हूँ एटॉमिक में क्वेश्चंस आने की। तो आगे भी कुछ वीडियो मैं एटॉमिक में और बाकी वीडियो में डिस्कस करूँगा। काफ़ी जो कंसेप्ट हैं वो मैचिंग के बढ़े रहे हैं, इसलिए इसी को प्रोस्पेक्ट्स में रखते हुए कि क्वेश्चंस यहाँ से ज़्यादा पूछे जा रहे हैं। ये वीडियो सीरीज मैंने शुरू की है, बताएं आप कि वीडियो सीरीज आपको कैसी लगी और अपनी आगे की भी डिमांडें बताते रहें कि जिससे मैं एक लाइन ऑफ एक्शन पर आगे भी वीडियो अपलोड करता रहूँ। तो ये चैनल निश्चित तौर से आप सभी को फ़ायदा देता रहा है और आगे भी फ़ायदा देता रहेगा। आप इस चैनल के जो कंटेंट को लगातार शेयर करते रहें, सब्सक्राइब करते रहें। इस वीडियो में इतना ही। Thank you and best wishes for all of you. जय हिंद।